हलो दोस्तों दिल से स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल आयम मुझी पे दोस्तों डाक सरकल एक ऐसा प्रॉब्लम है ना चाहे वो लेडिस हो या जेंस हो जब भी किसी को भी होता है ना तो बहुत जादा इरिटेट हो जाता है तो आज में कुछ ऐसा ही सल्यूशन लेका ही हू जाते हैं जो कि एक तरह का फैटी एसिड होता है और इस पे बहुत जादा इंफ्लमेटरिस प्रॉपर्टीज होते हैं इसके लावा कैस्टर ओयल पे बहुत जादा मात्र में एंटी ऑक्सिडन पाए जाते हैं जो कि फ्री रेडिकल से फाइट करते हैं और हमारे अंडर ले आप और उसको जस्ट हमारे डाक सरकिल के जो एरिया है उस पे सर्कुलर वाइस हलका सा मसाच करें बिल्कुल भी प्रेशर क्रेट ना करें जस्ट फ्यू मिनिट तक मसाच करके ओवरनाइट छोड़ दे कुछ ही दिन में आपको रिजल देखने लगेगा और बहुत फास कास्टर ओयल आप जेड रोलर के साथ यूज कर सकते हैं जेड रोलर क्यूंकि जेड रोलर क्या करता है हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट कर देता है आइस की पफिनेस हो आई बैग हो इन सब को हटाने में बहुत जादा मदद करते हैं तो सब से पहले आप अपने डाक सब्सक्राइब करते हैं कियुकि यह बहुत जादा हाइपर पिग्मेंटेशन बहुत जादा डाक स्पोर्स को उठाने में मदद करते हैं हमारी स्कीन से सब सिंपली कुछ बूंत ले ले रोस हिप और कुछ बूंत ले ले आप क्यास्टर आयल की दोनों को इक्वली मिक्स कर कि अपने डाक सरकर एरिया पे लगाए, मसाच करें, ओवरनाइट छोड़ दें और कुछी दिनों में आपके डाक सरकर छू मंतर हो जाएगी, तो उमीद है ये छोटी से टिप आपकी काम आएगी, अगर अच्छी लगी हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बिल बेटन को ज जरूर बताए, थांक यू सो मच